तो सबसे बड़ा सवाल यह है कि क्या इक्वल MSP पंद्रह हजार पाँच सौ रुपये जो है वो लागू हो गया है। अब जाहिर सी बात है कि इक्वल MSP लागू होगा तो पेंशनर्स को तो फायदा मिलेगा ही। देखिए, अगर आप देखेंगे तो शुरू से इक्वल MSP को लेकर के बहुत सारा कंफ्यूजन है और मेरी हमेशा यही कोशिश रहती है कि आपके साथ सही और सटीक जानकारी शेयर करूं। तो बेसिकली जब अगर हम इक्वल MSP की बात करेंगे तो ये अभी फ़िलहाल लागू नहीं हुआ है। हाँ, ये ज़रूर है कि अभी दो दिन पहले हाई कोर्ट में इसके ऊपर सुनवाई चल रही थी, लेकिन सुनवाई में हमेशा की तरह कुछ फ़ायदा नहीं हुआ है। अब देखिए, अब इसको लेकर के बहुत सारे न्यूज़, ट्रेंड्स, अपडेट्स ऐसे आता है कि इक्वल MSP लागू हो गया, पेंशनर को फ़ायदा होगा। देखिए, आपको समझने की ज़रूरत है, इक्वल MSP की लड़ाई काफ़ी लंबी है, बहुत दिनों से इसके ऊपर लड़ाई चल रही है, कोर्ट में भी इसका फैसला गया हुआ है, लेकिन अभी तक यहाँ से कोई अपडेट निकल करके नहीं आया है। तो अपडेट जब निकल करके ही नहीं आया है तो सिंपल सी बात है कि इक्वल MSP तो अभी लागू नहीं है, आने वाले टाइम पे लागू हो सकता है। तो अब आप ये सोच रहे होंगे कि कब लागू होगा, तुरंत लागू ही हो जाएगा, ऐसा भी नहीं है। क्योंकि देखिए, अभी जो दो दिन पहले हाई कोर्ट में जो केस चल रहा था इसके ऊपर, इसका डेट बढ़ा करके 30 सितंबर 2023 कर दिया गया है। तो अभी जुलाई चल रहा है, तो अभी आपको तो करीब करीब आप ऑलमोस्ट मान लीजिए कि दो से तीन महीने आपको वेट करने हैं। अब उस टाइम पे क्या सुनवाई होगी, फिर से डेट बढ़ेगा, तो यार ये लड़ाई जो है वो लंबा चलेगा और इसके ऊपर जो अपडेट आएगा हम आपके साथ शेयर करेंगे ही। फिलहाल एक छोटी सी बात मैं आपसे ये भी कहना चाहूँगा, देखिए sparsh pension portal को लेकर के जैसे ही आप sparsh pension portal का ऑफिशियल वेबसाइट ओपन करते हैं, और मेरी हमेशा यही कोशिश रही है कि जितने भी हमारे पेंशनर्स हैं वो sparsh pension portal को खुद से ऑपरेट कर लें। खुद से ऑपरेट कहने का मतलब यह है कि वो खुद से sparsh portal को चलाए ताकि उनको पेंशन से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम ना हो। और अगर फिर भी अगर आपको कोई प्रॉब्लम आ रही है तो आपको पता है कि हम हमारे साथ नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। हमारी पूरी कोशिश होती है कि आपके कमेंट के अनुसार ही हम कंटेंट रेडी करें। अभी आगे बढ़ने से पहले एक चीज़ का ख्याल रखें आप कि आपने ATH India channel को सब्सक्राइब किया हुआ है, सब्सक्राइब भी कर लीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिए, सो that ऐसे लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन आपको हमेशा मिलते रहे। क्योंकि हमने हमेशा यही कोशिश की है कि आपके साथ प्रैक्टिकल इन्फॉर्मेशन शेयर करें। अब जैसे Life Certificate बनाना होता है पेंशनर को, तो वो आप खुद से मोबाइल फ़ोन से बना सकते हैं। एक मोबाइल फ़ोन का यूज़ करके आपका Life Certificate जनरेट हो जाता है। थोड़ा से स्टेप्स हैं जो आपको फॉलो करना रहता है, इसके बारे में हमने काफ़ी डिटेल में बताया हुआ है। सेम इसी तरीके से आपको अपने Pension Portal से रिलेटेड कोई इन्फॉर्मेशन लेना है तो वो आप sparsh pension portal पे जा करके ले सकते हैं। अब एक इंपॉर्टेंट अपडेट ये है कि अगर आपका Life Certificate अभी तक सबमिटेड नहीं है तो सबसे पहले अपना स्टेटस चेक करें। अब स्टेटस कैसे चेक करेंगे, देखिए यहाँ पर आता है information to know your identification और life certificate migration status, click here. बस इस क्लिक here वाले बटन पे आप क्लिक करोगे, आपके सामने ये ऑप्शन आ जाता है। यहाँ पर आइडेंटिफायर है, कुछ आइडेंटिफायर आपको सेलेक्ट करना होता है, जैसे कि bank account number, पर्सनल नंबर, स्पर्श का PPO नंबर या फिर ई PPO नंबर। ये आइडेंटिफायर जैसे ही आप सेलेक्ट करेंगे, दो बार आइडेंटिफायर सेलेक्ट करना। और मैंने इसमें आपको गाइड भी किया है पहले से, अगर जो लोग हमें शुरू से सब्सक्राइब कर रखा है, फॉलो किया हुआ, तो उनको मैंने बताया कि एक तो आप अपना बैंक अकाउंट नंबर सेलेक्ट कर लो और दूसरे में आप अपना पर्सनल नंबर। पर्सनल नंबर का मतलब होता है आईसी, रेजिमेंटल या जीपीएफ नंबर जो आपको आर्मी से आपको मिलता है। उसके बाद नीचे में कैप्चा कोड आपको डालना होता है, जो ऊपर में टेक्स्ट लिखा हुआ है एज इट इज़ नीचे डालेंगे और सर्च बटन पे क्लिक कर देंगे, आपका माइग्रेशन स्टेटस पता चल जाएगा। बहुत सारे अभी 5 से 10% ऐसे पेंशनर है जिनका डेटा माइग्रेट ही नहीं हुआ है। तो अब जिनका माइग्रेट नहीं हुआ है तो ऐसे में उनको क्या करना पड़ेगा कि एक बार उनको अपना स्टेटस चेक करना पड़ेगा। अगर उनका डेटा सच में माइग्रेट नहीं हुआ है तो उनको सारा काम उनका जो है वो बैंक से होगा, जैसे मैंने पहले बताया। और जिन पेंशनर्स का डेटा माइग्रेट हो गया उनका सारा काम यहाँ से होगा। तो Life Certificate का स्टेटस और माइग्रेशन स्टेटस एक जगह पे आपको पता चल जाएगा। क्योंकि देखिए नवंबर 2023 का जो डेट था वो जून 2024 तक बढ़ाया गया था और अभी चल रहा है जुलाई, तो ऐसे में आपका पेंशन रुक सकता है। तो ज़रूरी क्या है कि आपका Life Certificate, जीवन प्रमाण पत्र अपडेटेड होना चाहिए। पहली चीज़ तो ये आपको ध्यान में रखनी है। अब जैसा कि वीडियो की स्टार्टिंग में मैंने आपको बताया था इक्वल MSP को लेकर के, तो इक्वल MSP में देखिए पिछली सुनवाई जो हुई वो बेसिकली उसमें हुआ क्या था कि ये दो दिन पहले जब हाई कोर्ट में इसकी सुनवाई चल रही थी, तो जब भी कोई केस के ऊपर सुनवाई होता है तो एक सरकारी पक्ष होता है और एक हमारे जो अपने एक्स सर्विसमैन का जो ग्रुप है उनके वकील होते हैं। तो जो सरकारी वकील थे उनको बेसिकली हाई कोर्ट में उपस्थित रहना था जब इक्वल MSP के ऊपर सुनवाई होनी थी। तो हुआ ये कि उस टाइम पे जब सुनवाई हो रहा था तो जो एक्स सर्विसमैन के जो अपने वकील थे वो तो वहाँ पे अवेलेबल थे, लेकिन जो सरकारी वकील थे, जो सरकारी बेंच की तरफ से जिन वकील को आना था वही गायब थे, तो इसलिए वो सुनवाई नहीं हुई। और ये सब चीज़ें ऐसी है ना, वो अगर आप किसी भी चीज़ की मांग कर रहे हैं, आपको ये जैसा कि आपको पता है कि पहले भी मैंने आपको बताया था कि OROP में कितनी सारी विसंगतियां हैं, बहुत सारी गलतियां हैं जो कि सुधारा जाना चाहिए, जिससे JCO और ORs को फ़ायदा हो। लेकिन अब उसके ऊपर भी सुनवाई जब होती है तो वो डेट बढ़ते जाते हैं, इसलिए तो तारीख पर तारीख कहा जाता है। तो यहाँ पर भी वही चीज़ चल रही है। अब इक्वल MSP की इतनी दिनों से लड़ाई चल रही है, लेकिन उसका कोई फ़ायदा अभी तक नहीं हो रहा। जब फ़ायदा कब होगा? जब इक्वल MSP लागू हो जाएगा। अब इक्वल MSP लागू जज साहब जब ऑर्डर देंगे तब होगा, अभी फ़िलहाल ऐसा कुछ नहीं है। तो यही दो दिन पहले यही कहानी हुआ था कि जो सरकारी वकील के थे, जो सरकारी पक्ष के जो वकील थे वो गायब थे। वो गायब इसलिए थे, ये भी न्यूज़ में आया कि वो बेसिकली किसी दूसरे मुद्दे पे, दूसरे केस पे, किसी दूसरे आ, आ, हाई हाई कोर्ट में ना रह करके वो सुप्रीम कोर्ट में थे, और ये जो अपना केस चल रहा है ये हाई कोर्ट में चल रहा है। तो इसलिए सरकारी वकील जब सुप्रीम कोर्ट चले गए तो एक पक्ष अवेलेबल नहीं था, इसलिए इस डेट को बढ़ा दिया गया। अब डेट बढ़ता है तो ऐसे दो चार दिनों के लिए डेट तो बढ़ता नहीं है, ये डेट चला गया सीधा सीधा 30 सितंबर 2024 के लिए। तो अब वहाँ से क्या अपडेट निकल करके आएगा मैं आपको ज़रूर बताऊंगा। फिलहाल 30 सितंबर तक के लिए तो अगर आपको इक्वल MSP के ऊपर कोई अपडेट आ रहा है, कोई न्यूज़ आ रहा है, तो आप उसे इग्नोर कर सकते हैं, क्योंकि इक्वल MSP अभी कुछ भी नहीं हुआ है इस पर। 30 सितंबर को सुनवाई है, वो भी डेट आगे बढ़ेगा, ऐसा नहीं है कि 30 सितंबर को सुनवाई होगी और तुरंत लागू हो जाएगा। तो जो भी रिजल्ट आएगा हम आपके साथ शेयर करेंगे। फिलहाल यहाँ तक तो आप समझ जाइए कि अभी हमारे पास इससे रिलेटेड कोई अपडेट नहीं है। तो 15,500 का क्या फ़ायदा होगा, किन पेंशनर्स को होगा, इन सब बातों पर बात करना अभी सही नहीं है क्योंकि ये लागू ही नहीं हुआ है। एनीवे anyway, अगर इसके अलावा भी अगर आपके मन में कोई सवाल हो, किसी भी टाइप का क्वेश्चन हो, क्वेरीज हो, आपको पता है कि आप नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। साथ ही साथ अगर आप अपना कोई एडवाइस या सुझाव हमारे साथ शेयर करना चाहते हैं, ज़रूर शेयर कीजिए। तो फिलहाल आज के इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो में। तब तक के लिए सलाम दुआ और प्रणाम, सत श्री अकाल। कीप वॉचिंग, कीप स्माइलिंग, अपना और अपने साथ सबका ख्याल रखें। जय हिंद, वंदे मातरम।